कि सलाम आलेकूं डियर स्टूडेंट टुडें इंशाला आप विल डिसकस हैवा लेक्टर नमबर 36 जैसे कि आपको बता कि हमने अपने बेसिक प्रॉबिल्टी में पर्मूटेशन स्टार्ट किया हुआ और इस पर्मूटेशन में हम नमबर की पर्मूटेशन के बारे में क्वेश्चन सौल कर रहे हैं तो एक अदर कुष्टन और देखते हैं कि कुष्टन यह है कि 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 उसने कहा कि फॉर डिजिट नमबर फॉर बनाओ चार डिजिट नमबर या हो मनी फॉर डिजिट नमबर कैन भी मेड ध्यर चारे में ध्यर अबड़ कैंnarओ ऍयध प्या प्या अबड़ का लाओ का लाधाग, व्हजिट पृ दिट डिट प्र prochain और उसने कहा के रैपिटेशन अलाउट से भी कर दो रैपिटेशन अलाउट से भी क्वेशन कर दो हमने कहा ठीक है चार डिजट नंबर बनाने तो हमने 4 स्पेशिस लगा दी यह एटर बी चार डिजट नंबर उसने कह जो चार डिजट नंबर हैं कुछ इस तरह से बनाने हैं कि जो number start होना वो 3 से होना चाहिए खत्म उसको 5 पे होना चाहिए यानि कि यह confirm है कि जो मैं number बनाऊंगा उसको मैं start करना है 3 से उसको मैं end करना है 5 यानि कि तीन और 5 की जगा मुकर्र है fix places है यह changeable नहीं है क्योंकि examiner ने condition लगा दिये उसने का मुझे ऐसा number चाहिए जो 3 से start हो रहा हो पांच में end हो रहा हो तो यह तो confirm हो गया यहां पर 3 कितने एक ही 3 है तो यहां पर सिर्फ एक number आ सकता है पांच कितने है पांच भी एक ही है तो यहां पर भी एक आएगा सेंटर में कितने number आ सकते हैं पांच भी आ सकता है आठ भी चार भी तीन भी एक भी अब second place पर यह पांचों के पांचों आ सकते हैं अज्यूम करें हमने second में इस आठ को सिलेक्ट किया इस एड को सिलेक्ट किया एड को सिलेक्ट किया क्योंकि रैप्टेशन अलाओड है दुबारा से सारे के सारे पांच के पांच आ सकते हैं तो टोटल नमबर आफ वेस कितने होगे हम यह चार डिजट नमबर लिख सकते हैं जो तीन से स्टार्ट हो रहा होगा और पांच पर खतम हो रहा हो इससे को देखते हैं रैप्टेशन नाट अलाओड में से यह तीन और पांच की जगह तो फिक्स हो गई यह तो चेंज नहीं होनी हो यहानु कि यहां पर सर्फ एक नमबर आ सकता है जो सकता है यहां पर फिर उसके बाद कितने 25 में किkien पांचों मेंसे इतने ऊंद vatar सकते हैं क्या पांद के पांच में पांच नमआ रा सकते हैं हरगिज नहीं क्योंकि देखो कि दो इसका तीन तो इदर आचुक हो गया पांच तो इदर राचुक हो पांच भी खतम हो गया पिछे सिर्फ तीन नम्बर रहे गें हमारे बाइस पिछे सिर्फ तीन नम्बर रहे ओन Better preciso ऑंब एक करें एट को सिलेक्ट किया अब पिछे कितना रएगे चार और और एक दो सबस्रें पर पस दो नमबर रहे तो अगर हम 58431 चार डिजट नंबर बनाने की कोशिछ करें तो मैक्सीमम जो हमारे पस्ट बिनेंगे वो six ways है छे तरह से वो हमारा question का answer हो इस तरह से हम ऐसे फाइव बनाएंगे जो पांस स्टार्ट हो रहा हो और तीन पे end हो रहा हुआ ठीक है इस को देख लें इसे तरीके से कि एक और कुछन देखते हैं क्वेशन नमारे पास यह है वाइज सेवन थ्री टू और इग्जामिनर ने कहा कि फॉर्म थ्री डिजेट और नमर का बना दो मुझे अच्छा और नमर बनाने आँ और उसने का वही दो किंडिशन एक जरा रैपिटेशन अलाउट से बना देना एक रैपिटेशन नाट अलाउट से बना देना थ्री डिजेट मांगे तो थ्री डिजेट के लिए त्री प्लेसिस लगा देंगे वान टू थ्री मन टू थ्री ठीक है थ्री डिजेट और आपको बता है और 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 नमबर का और एवन नमबर का डिसीन कौन लेता है डिसीन हम कैसे लेते हैं और ये नमबर ओड है या एवन है कैसे लेते हैं और और एवन का जो डिसीन आता है स्टुडेंट आपको बता है वो आखरी यूनिट और है हम करते हैं सारा नमबर ओड है आखरी यूनिट एवन है हम करते हैं सारा नमबर ही एवन है For example, मैंने एक नमबर लिखा 3, 24, अब आखरी नमबर क्या है देखें ज़रा, 4 is even number, हमने कहा सारा नमबर ही even है, पिर ने लिखा 3, 1, 6, अब देखें यह आखरी नमबर कौन सा है, even, हलाके देखें इसे पिछला नमबर odd है, उससे भी पिछला नमबर odd है, हम कहीं कोई फरक नहीं पड़ता, आखरी नमबर even, तो सारा नमबर ही even, फिर हमने कहा 6, 4, even, even, यहां पर आगया odd, 3 odd number है, इस odd की वज़े से हमने कहा दिया, कि हमारे पास odd number है, यानि कि odd और even का decision कौन लेता है, आखरी unit number, ठीक है दिया, तो जब भी हमारे पास, अब odd आ गया, जैसे कि हमने 0 केस में देखा था, कि 0 को 100 की जगापर नहीं आना चाहिए था, क्योंकि अगर 0 100 की जगापर आए तो 3 digit number नहीं बन रहे थे, 2 digit नमबर बन रहे थे, अगे इससे थे उड aan गया औध को चक करने के लिए हंड़ घ्रत नहीं नहीं किरते क्टे हैं कि हंड़ का तालग तो जीरो के साथ है ऑगो कई और शक्या करना है तो किस वीट को तालग किससे होता नमबर कितने हम और नमबर बना सकते हैं तो हमने देखना यहां पर कितने और नमबर आ सकते हैं कितने और नमबर आ सकते हैं हमने कहा नाइन अगर यहां पर आ जाए तो पूरा नमबर और बन जाएगा थ्री से भी और बनेगा से भी और बनेगा फाइव से भी और बनेगा या सारे के सारे आ सकते हैं यहां पर चार नमबर आ सकते हैं यहां पर आ सकते हैं एक्शली कोन आया होगा हम ने का जूम करें चले 9 आया है के 5 असकते हैं यहां पर भी 5 कि ured फटेंटी 25 HUNDRELatra क्या है जैंसे बात हाचिक है हमने का इस युनिट की जगा पर तो चार नबर रहेंगे 9 CP А यहां पर तो चार नबर आगें उन चारों में हगीकत में यह नाया तो 9 आया उगा तो 9-9 को खोस को 높y जो आगे उसको तो acqu gew checked चार नबर एक लोग फ तीम छार थैंगे जए नबर चार और सबसे पहले ponto करना है जब आप condition पूरा कर चुके हैं उसके बाब बस remaining numbers का आपने descending order multiplication लेते जाने आप यानि कि चार नमर यहां पर odd आगे तो वह एक number हमने 9 स्लेट के लिए पीछे चार रहे एक और स्लेट के लिए पीछे तीन रहे गे तो तो थ्री फोजा ट्वैल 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 फोजा 48 तो इसका अंसर आगे हमारे पास 48 ठीक है तो इस तरह से आप यह कुशन सौल कर सकते हूं सेम कुशन यह है लेकि रिक्वार्मेंट बदल रहा हूं मैं और नमबर था ना अब यह वह लिए रिक्वार्मेंट बदल रहा हूं मैं कुशन यह हमारे पास यही वला सिम कुशन है वाइव तो नाइन उसने का हो मैंने थी डिजिट नंबर कैन वी मेंट हो मैंने या शॉट कर लेते हैं वांब कर दिवीजिबल बाए विच अर्ट नमबर बना ओ जो कि दो पर डिवीजिबल यानिके दो पर डिवाइड हो हो रहे हों रेपिटेशन अलाउट से भी कर दो रेपिटेशन नॉट अलाउट से भी करता हूं तीन डिजेक नमबर बनाने हैं वान टू ठीक हो कि अब कंडिशन क्या है डिवीजिबल बाइटू अगर नमबर लिखा है वही वाला 24 तो देखें क्या पूर टूब्र है यह नहीं है क्या टू के टेबल वह अरहा है तो टू के टेबल ने बिल्कुल फूर है इसका मतलब यह डिवीजिबल बाइटू है फिर यह divisible by 2 है यह divisible by 2 है लेकिन यहां पर 7 आ गया अब क्या 7 क्या 2 की डेबल में 7 आता है बिलकुल नहीं आता यह divisible by 2 नहीं है इस तरह 4, 6, 3, 4 भी 2 पे divisible, 6 भी 2 पे divisible पर यह 3 2 पे divisible नहीं है क्या 2 के डेबल में कभी 3 देखा है 2 1 जा 2 और 2 2 जा 4 होगा 3 तो skip हो गया इट्स मीन यह भी 2 पे divisible नहीं है तो हमने कहा divisible by 2 का DCNB unit लेगा तो हमने यह देखना है कि हमारे इस नंबर में जो नंबर available हैं कितने नंबर ऐसे हैं जो 2 पर divisible हैं हमने कहा सिर्फ एक नंबर ऐसा है जो 2 पर divisible है यानि के यहां पे कितना number आ सकते हैं, यहां पे सिर्फ एक number आ सकता है, जो के यह two number है, उसके बाद हमें यहां पे कोई परिशानी नहीं है, यहां पर पॉच के पांच आएंगे, और यहां पर भी पांच के पांच आएगा, तो five in to five answer is, 25 तरीकों से हम ऐसे number लिख सकते हैं, 25 ह सरे दो पिडिवीजिबल होंगे आ रहे नहीं में क्या होगा रपटेशन आड़ाउड में यहां पर इसके सिर्फ दो ही आएगा ना ना यानिके दो तो आ चुका दो दो आ चुका यहां पर सिर्फ एक की नमबर आ गए यह उसे वह किसे कितने नमबर आ गए एक दो तीन चार हमारे पस um मिजौरेटी एग्Zांपल थे हैं देट reflects है अगर पर्मूटेशन नंभर के साथ अभ़ा है कि अगर पर्मूटेशन लफल के साथ आए तो उसको कासे हम सख़ल करें तो पर्मूटेशनि इसमें करेंगा कई से कौन कों खुद बनाकर सॉल्व कर लें ठेके लिए इसके जो फर्दर प्रैक्टिस होगी इंचला मैं आप से शेर कर लूँगा पिर आप वह सॉल्व कर लिए चाहिए आप वह सॉल्व कर लें आप समय और सॉल्व कर लाउ पुट। प्रमुटाशन अवर्ट प्रमुटाशन अवर्ट प्रमुटेशन अवर्ट लफजों की प्रमुटेशन इन लफजों की प्रमुटेशन में हम चार सेनेरियू डिसकस करेंगे नमबर वान तो चार सेनेरियू कुछ यह है नो रेपिटिशन अफ लेटर नो रेपिटिशन अफ लेटर नो रेपिटिशन अफ लेटर सेकंड रेपिटिड लेटर रेपिटिड लेटर ठीक जी थर्ड इंशाललह हम डिसकस करेंगे वावल्स तुगेधर वावल्स तुगेधर और फूर्थ नमबर पर हम वावल्स नेवर तुगेधर ठीक जी थे सबसे पहले स्टार्ट करते हैं नो रेपिटिशन अफ लेटर के हमारे पास एक ऐसा लवज है जो रिपीट नहीं हो रहा उसकी परिमुटिशन क्या होगी ठीक है तो नमबर वावन हम सॉल्व करें पहले नो रेपिटिशन अफ लेटर तो नो रेपिटिशन अफ लेटर में हमारे पास जो एक्जैंपल है वह यह है फॉर एक्जैंपल हमने वर्ड लिखा काईट के आई टी क्या इस काईट में कोई लव्ज रिपीट हो रहा है कोई रिपीट नहीं हो रहा है तो अगर हमने यह देखना है हम कितने तरह से यह काईट का वर्ड अरेंज कर सकते हैं तो इसका सिंपल सा रूल यह होता है सिंपल सरूल यह है जितने भी लेटर होंगे उनका फिक्टोरियर यानि के यहां पर आंसर आ जाएगा नो रेपिटिशन आफ लेटर का अगर एक फॉर्मॉला बनाना चाहिए बना सकते हैं टोटल लेटर का फिक्टोरियर जितने भी लेटर होंगे उनका फिक्टोरियर और यहां पर ना एक बात याद रिखने आप में देखें अब मैंने यांपर आपको नहीं बताया पिछले नंबर वाले कोस्षिंट में हरे कोस्षिंट में बताता चलता जा रहा था कि इसमें रेपिटिशन आलाउड से करो इसको रेपिटिशन नाट अलाउड से करो याद रखिये का बात इग्जैम फोकस बात है कि अगर examiner silent है about repetition allowed or not allowed you always use repetition not allowed अगर examiner silent है अगर examiner ने नहीं बताया कि question को repetition allowed से करना है या not allowed से करना है हम हमेशा question repetition not allowed से करेंगे हमेशा यह बात जाज़ा है if question is silent we will use repetition not allowed इस बात को लिख लें आप question silent है हम repetition not allowed यूज़ करते हैं ठीक है अब काईट है उससे नहीं बताया कि repetition allowed से करना है या not allowed से करना है तो बताएं हमें किस से करना चाहिए repetition allowed से या not allowed से जी बताएं जनाब repetition not allowed से करना है ठीक है क्योंके question silent है अब जो repetition not allowed से करना है तो हमने कहा simple सा formula है total letter का factorial हमारा answer तो कितने letters है एक दो तीन चार 4 letter 4 factorial यह हमारा answer और 4 factorial का अगर calculated answer देखना है तो calculator use करते हैं इस calculator में आपके पास factorial का sign बना होता है अगर आप चाहते हैं कि calculator में यह factorial का sign आपको मिल जाए तो इसके लिए आपको shift press करना है आपको shift press करना है और mod के नीचे जो model बटन होगा x inverse उस x inverse को press करना है और उस x inverse के ओपर golden color में लिखा होगा यह x factorial तो shift और x inverse shift और x inverse press किया तो factorial का sign बन गया तो लिखें तो क्या लिखेंगे आपके पूर उसके बाद शेफ्ट एक्स इनवर्स फिक्टोरिल बन जागए फॉर फिक्टोरिल चेक करते हैं फॉर शेफ्ट एक्स इनवर्स तो बन गया फॉर फिक्टोरियल इक्वल का बटन प्रेस कर दो आंसर आगया गाट टेकिट अच्छा इसको न आप एक और तरीके से भी कर सकते हो फॉर स्टोरियल चार लवज है न इसमें से कितने को ओर इंज करना नहीं बताया अगर इंग्जैमिनर नहीं बता रहा इसका मतलब सारे लफजों को ऑरेंज करने उसके बाद क्या इग्जैमिनर नहीं ब बारे में silent है, जैसे के मैं ने कह था, कि मैं आप पांच नम्बर हैं, 3 डिजिट नमबर भी बनादो दोुडिजट नमबर बनादो। चार दिजट नमबर बनादो। इस तीन आई भी निकल गया इतने रहें कि दो टीम भी निकल गया एक फोर थ्री टू वन यह सा चार फिक्टोरिय लिए लेकिन यह ज्यादा इस तरह करना तो रूल क्या हुआ अगर लेटर आ जाए हमारे पास और लेटर में कोई भी लेटर रिपीट ना हो रहा हो तो हमारा फॉ यह और आंसर तो सेकंड लेखते हैं सिंपल हमें टोटल लेटर का फिक्टोरिय ले रहा है तो डेट विल बी और आंसर होगा एक और लवज ले ले लेते हैं हम लवज यह हैं लवज है लर्न अब देखें ल-e-e-a-r-n में कोई लवज रिपीट हो रहा हूं मैं हमने का नहीं है सारे डेखते हो तो जिंदगीया असान बड़ी चुप चप सारे लेटर का फिक्टोरिय ले लो वान टू थ्रीं फोर फाइव तो answer क्या आगया 5 factorial और 5 factorial क्या होता है direct calculator से देख लो ठीक है यह तो 5 4 3 2 1 तो answer आगया direct बस आपने 5 factorial करने यह नहीं करना आप यह वैसे मैं एक्सपेंशन शो करवाई है एक और वर्ड देख लेते हैं कि एस एच आई आई टी शिर्ट क्या कोई इसमें से लेटर रिपीट हो रहा है हमने कहां नहीं नहीं कोई लेटर रिपीट नहीं हो रहा तो हमने लेटर लेटर फाइफ तो आंसर इसका भी 5 factorial that is 120 ठीक है एक और देख लेते हैं हमारे पास fan आ गया fan fan में कितने लेटर है तीन लेटर है तो चुप चाप तीर का फिक्टोरिय ले लो तो 3 का फिक्टोरियल 3 इंटू 2 6 अंसर इस और यह चार इक्जैंपल्स हमने की जब हमारे पास no repetition of letter लेटर लेटर की repetition नहीं अब अगली ग्जैंपल से देखते हैं और अगली ग्जैंपल्स हमारे पास जो हैं वह हैं कि रिपीटीड लैटर की शेकेंड केस आगया हमारे पास रिपीटीड लैटर अ क्यों पीटिट लेटर अगर कोई लेटर रिपीट हो जाए तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं तो इसका भी एक टोटल लेटर्स अभी यह रहेगा टोटल लेटर्स का फिक्टोरियल divided by repeated letter का फिक्टोरियल repeated लेटर का यह फॉर्मॉला है अगर कोई रिपीट हो जाए तो वह डिवीजन में आ जगा जैसे कि वह इन्हें आपको नंबर में सिखाया था कि अगर कोई परस्ट वर्ड जो हमारे पास है वह हमारे पास है अगर ले लेते हैं स्कूल अब स्कूल में देखें अगर हम आपने फॉर्मॉले की बात करें टोटल लेटर का फिक्टोरियल लेना है मुले तो बताएं टोटल लेटर कितने हैं वाइंट टो थ्री फॉर फाइफ सिक्स तो सिक्स फिक्टोरियल आ गया क्योंकि ओ दो मरत बाहर है इसका मतलब कॉमन देखते का आंवर आता है और सिक्टोरियल डिवाड़ेट वाय टू का फिक्टोरियल कल्कुटरी मिलका आंसर है तो थी शिक्स्टी में रांसर आगहां तो नहीं गॉत इसेंपल लेखते हैं तो इसेंपल यह है लैप्टोप हिए ठीक तोवर्ड हमारे पर लैपटॉप है किते लेक्टर वाँटो थी फॉर फाइव सिस लेक्टर से वाइं तोिक्स का विक्टोरियल आ गया कोई रिपीट हो रहा है और एल एट और रहा गया कोई रिपीट नहीं हो रहा तो इसका भी आंसर तो उपर वाला ही आ गया दैट इस 360 अब गॉट एक और देखते हैं आप इस तरह कोई भी नमबर लेके कोई भी लेकर लेकर खुद से बना सकते हूं एक वह देते हैं कि वर्ड हमारे पास एप्टिट्यूड इस वर्ड एप्टिट्यूड में हमें देखने हैं कि हमारे पास अच्छा को सार सारों का यह मतलब जितने भी लिख रहा हूं उन सब को सब्सक्राइब है इन हाओ मैनी वेज फालू रूंग वर्ड कैंब अरें मतलब इन सब्सक्राइब एक जनल को सब्सक्राइब जनल को से यह है इन हाओ मैनी वेज इन हम वेज फाल वींग वर्ड और उसने नहीं बताना कि यह ना रिपीटिड लैटर का कैसे अरेंज खिया जाता है और नाउन रिपीटिड लैटर को कैसे रिफ्टिड को कैसे रिफ्टिड आ गया अब एप्टिट्यूट वे सबसे बहुत हमने लव्ज गिनने हैं लेटर है कितने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ यानिका यहां पर चुप चाप तो आठ का फिक्टोरियल आ अब यहां पर आएगा रिपीटीड लेटर का फिक्टोरियल ठीक है फॉर्मुला क्या थ पिछह कर आगया? A-P-I-U-D-E कोई रिपीट नहीं हो रहा हो तो हम नहीं कहां चलो फिर कोई नहीं यहां साथ 8 फिक्टोरियल ठीक है एट फिक्टोरियल, तू फिक्टोरियल, आंसर इस, टू, जीरो, वन, सिक्स, जीरो, यह आंसर आगा, ठीक है, चलें एको देखते हैं, डी वला, डी वला यह है, वर्ड हमारे पास से, मिसी सीपी, ठीक है, तो मिसी सीपी एक रियासत का नाम है, ठीक है, जगा का नाम है, तो अब देखते हैं, वर्ड मिसी सीपी में है, कितने तरहां से इस मिसी सीपी वर्ड को लिखा जा सकते हैं, तो रूल वही हमारा, रूल नहीं चेंज होने वाला, है टोटल लैटर का अधिक्रोड रिपीट बपेंड़ का सैंतने तो esin एक कि यह को एक हो टीन कर मिर्थ चाओ शोड़ाय को रहा है एस चार मरतबार है तो यहां पर एस चार मतबर रिपीट हो रहा है यहां पर आ गया चार का फिक्टोरिय ठीक हो गया और कुन-कुन रिपीट हो रहा है हमने का आई एक दो तीन चार आई भी चार मरतबार है हमने लिख दिया जो जितनी बाही रिपीट होता जाएगा उसका उतना फिट्टऎरियल राता जाएगा हमने कका हां ये पी भी तो这 Max कitnा प्या Dave दो मर्तबा दो का फिक्टोरियल ठीक है बस एम में बस चारा रिपीट नो बगे सारे रिपीट हो गया तो आंसरी इस इस करके 11 का फिक्टोरियल चार और दो जास चलो हम कठा दस का फिक्टोरियल लेते जाना आपके फॉर के टोरियल मुल्टिप्लाइब बढ़ टू का फिक्टोरियल आंसर इस हमारे पसा आगया आंसर हमारे पर सागया 346 34650 पर आगया 34650 यह हमारे पर साथ गाट इट होप सो आपको इसकी समझ लग चुकी होगी ठीक है और भी अगर आपने कोई वर्ड करना होगा अब कुछ से कोई वर्ड बना सकते हैं और इसकी इसकी पर्मुटेशन इस तरह सॉल्व कर सकते हैं ठीक है तो अब करते हैं वावल्स टुगैदर बज़रा हूँ वावल्स टुगैदर थर्ड हमारे पास है वावल्स टुगैदर वावल्स टुगैदर वावल्स टुगैदर में हुम देखते हैं हमारे पास क्या अंसे अचा है वावल्स टुगैधर हम ना इन्हीं के ले लेते यह जितने में लव्स लिखे इन्हीं के वावल्स टुगैदर लिछत vacation ट37 कि वोउल ने याड़म तक यह तो यह थे ले रहा हुआ आप खड़ेंपल स्कूल था अमन ჉ нажा स्कूल का वाज़ तुगचा है तो वर्च स्कूल यह अब अब अक्षा धे तो हम सॉल्व करें दर को तो हम přिप्ट करते हैं स्कूल अच्छा वावल्स टुगेदर में एक्जैमिनर ने कहा कि भई इस वर्ड स्कूल को इस तरह से रेंज करना है कि इस लफ्स के अंदर वर्ड के अंदर जितने वावल आ रहे हैं वह सारे सारे एक साथ रहें जितने भी अगर दूर दूर भी वावल्स हैं वह सारे क्रीब क्रीब साथ साथ आज़ा तो इसका तरीका बड़ा असान है इसका तरीका यह है सबसे पहले ना आप पूरे वर्ड में से कॉंसोनेंट अलग कर लो आपकर वावल्स करते हैं A, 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 I, O, U यह बावल्स होते हैं इनिके लावा जितने बी वर्ड होते हैं A, B, C, C, D तो सारे अलग कर लो तो consonant को ने में पास? S-C-H-L तो S-C-H-L Consonants अलग कर लो यहां से इन दोनों vowels को उठा लो दोनों vowels को उठा के side way कर दो vowels together कैसे solve करना? फिर से बता रहा हूँ इस consonants को लफ्स में से consonant vowel को दोनों को पहले अलग अलग कर रो ठीक है? split कर दो तो हमने consonant अलग कर दिये तो यहां पर vowels को लग कर दिये अब हमने का इन दोनों vowels को सासत रखना है तो यह दोनों vowels कितनी तरहां से साथ साथ आ सकते हैं यह देखना हमने कितनी position में यह साथ साथ आ सकते हैं हमने का हो सकता है यह दोनों vowels S से पहले आजाएं, हो सकता है, दोनों O यहां पर आजाएं, हो सकता है, C से पहले आजाएं, हो सकता है, S से पहले आजाएं, हो सकता है, L से पहले आजाएं, हो सकता है, L के बाद दोनों O आजाएं, यानि कि दोनों O इस तरह आजाएं, इस तरह आज़ हो सकते हैं यानि कि ये दोनों ओ कितनी तरहां से अरेंज हो सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5 हमने का 5 factorial way से अरेंज हो सकते हैं ये बाद लिख लिख लिए ये सबसे पहले ओ कितनी तरहां से अरेंज हो सकते हैं ओ कहां कहां आ सकते हैं ये लिखना है हमने का ओपांच विक्टोरिल वे से आ सकता हैं. फिर हमने देखता है क्या इस कॉंसोनेंट में हमारे पर कोई repeat नहीं हो रहा हमने का कोई repeat नहीं हो रहा है इटसेल भी अरेंज होते हैं यानि कि यह इए भी हो सकता था यानि कि इन दो वावल्स ने इटसेल भी अरेंज होना है अपने आप से भी अरेंज होना है तो दो वावल्स हैं तो दो वावल्स कितनी तरह से रेंज हो सकते हैं हमने कहा दो फिक्टरिण, इसे दो वावल से, दो फिक्टरियल से रियंगज़, यह 5 कहां से आ है, यह सारी position, एक, दो, तीन, चार, पांच, यह 5 यहां से आ ए, पिर हमने कहा है यह तर। दो वावल रिपीट हो रहे हैं, जो रिपीट होगा, इसके सब visorial करते हूँ बाशway by Angeles कट्रिप அ जड़िए कि केंचिन लिएक हमारे पास अंसर आता है कंप केंडेalin केफार्ड चाइए वाइन ट्वेंटी तो फाइएक व्लिक्टोृत का अंसर हमारे पास आगया किवाट है एक और वर्ड वर्ड है लेप्टॉप अब हम लेप्टॉप कितनी तरह से रेंज हो सकता है और इसमें वावल साथ रखने है सबस्क्राइज सब्सक्राइज दो नों को यहांपर रेस कर देता हैं एक दो तीन चार यह भी रूल बना सकते हो जितने consonants होंगा उसमें एक add कर देना, जितने consonants होंगा उसमें एक add कर देना, ठीक है, यानि कि एक, दो, तीन, चार है, चार consonants का मतलब 5 factorial, कैसे, यह देखे, एक, इदर भी आ सकते हैं, 2, 3, 4, 5, तो 5 factorial भी से आ सकते हैं, ठीक है, उसके बाद, वावल्स कितने हैं, 2 walls हैं, 2 factorial यहांपर आगया, फिर देखें, क्या इस species repeat हो रहा है, हमने का, हाँ, पी-दो-मर्तवर, repeat हो रहा है, तो, यहांपर आगया, 2 factorial, Wanna spit हो रहा है, कैसा repeat हो रहा है, कुछ repeat हो रहा है, तो, यहां पर कुछ ना, लिखे, अगेन टूफिक्टोरिल टूफिक्टोरिल से कैंसल हो गया और फाइफ इक्टोरिल रह गया फाइफ एक्सोबीस आथा ठीक है तो समझा रही है तो अब दो रहा गी एक एप्टिट्यूट की और एक हमारे पस मिसिसी बी देखतें तो लास्ट में वापस वावल्स नेवर टुगेदर रह जाएगा अब हम आपस C में आगया वर्ड एप्टिट्यूड इसको एप्टिट्यूड भी पढ़ा जाते हैं एप्टिट्यूड भी पढ़ा जाता इसको मुद्लिफ प्रोल वोई हको उठा लो तो वावल्स को यहां से उठा ले ए सिए ऐाई इँड यूई चार शॉपल रिमापना चार गो टौ किं आ Soo लूँ गां कि चारो वावल्स को यहां से उठा लिया मैंने ए भी गया यू भी गया व्हे δεν है तो इह यूँ फिट 對ने ससे साथ आ सकते हैं हूंने एकदब किते नमरे एैएग दो तीन चार चार प्रक्राइश हम आता है ऑंक हो षक्तूर्स साथ कीसे हो सकता एए ःयूए सारी इदर आजिए हो सकता है इदर आजए हो सकता है हां पर आजिए हो सकता है और आई यूए हो सकता है यहांTH न नंhero이면 divisum टील आयो इन यहिcono है कि रहां से आ एक ले ल्फूर से आ सकता है एक दो कितने हैं ए शार वावल्स हैं इटसले फी रूटेट होते रहेंगे ऐसे न ही कि हर बार कभी आई पहले आ जाएगा कभी यू पहले आजएगा कभी और जो तो कितनी तरह से अर्य हो सकते हैं देखो ना अगर मैं यह वही वाला क característने जैसे कि वहनिए को सकता- वरिए काई यह तो हकी हो सकता है कर दो बूद कितने तरह से हो सकते है आपनि का सर किया काई में कोई भी नंबर रिपीट नहीं हो रहा तो मैं मैं आखूंगा फिर ए यूई भी चार फिक्टूरियल बेसे रही जो सकते हैं ठीक है अब देखने कॉमन क्या रहा है इस कॉंस्टेंट में यह टी टी कॉमन आ रहा है यहां से मैं रिपास कह रहा है अच्छा ऐसा हर्गिस नहीं करता आपने इसार नहीं कर सकते हैं क्योंक्य अगर मैं ऐसे कुंद्न के दू 4 factorial divided by 2 factorial 2 1s are 2 2s are तो क्या बाज़ता है 2 factorial और 2 factorial का answer क्या आता है 2 into 1 that is 2 जो के घलत है 4 factorial का मतलब होता है 4 3 2 1 2 factorial का मतलब होता है 2 और 1 सिर्फ 2 और 2 cancel भा 4 3s are 12 actual answer आता है जबके आप 2 लिख रहे होंगे इस तरह कटिंग नहीं करनी है same factorial है तो cutting करनी है ऐसा नहीं करना 4 1s are 4 2s are 2 factorial बाचिगा ऐसा नहीं करना सारा गलत हो जाएगा तो अपने क्या करना है अब calculator के इस्तिमाल करना है direct calculator से पूछ लेते है 5 factorial divided by 2 का factorial multiply by 4 का factorial the answer is 1 double 4 0 1 ठीक है जी क्या मारा answer आगया 1 double 4 0 अब लास्ट हमार पर स्राइग है mississippi के लिए कहां लिखते है लास्ट dm e c c p vowels निकाल लो इसमें से चार vowels है एक दो तीन चार यह चार vowels है और कोई vowels नहीं है यानि कि एक दो तीन चार चार आई मेंने साइट पर कर दिया चार vowels साइट पर कर दिया फिर में पैस consonant कौन रहा गया इसको निकाल दो निकाल दो निकाल दो consonant के तरह रहागे एक दो तीन चार पांट छे साथ साथ consonant रहागे साथ consonant का मतलब होता है यह आठ फिक्टोरियल वेसे range होंगे जैसे कि एक दो तीन चार चार consonant का मतलब होता है पांच वेसे आरेंज होना के एक दो तीन चार चार कॉंसिनेन लेजन पांँ फिक्टोरिएल इसे अरेंज करने मुल्टीप्लाइब आचाहिआ यहाँ पर लिखने हैं कॉंसिनित के आथा यहां पर आता है । उववल्ड का हाँ बंग सकते हैं 4 हैं चार हो का इस नहीं हो रहे हैं क्या कि है रिपीट तोने हो रहे हैं हाँ हो रहे हैं 12344 मर्तब़ एस आ रहा है थो चार काुट्षरियल दो मर्तब़ अर रहा हैं 2've retire 4 आ है चार आई है और तो चार होंगे चार हो रिपीट हो रहे हैं है तो यह और यूच आ गया तो इसको solve कर लूँगा मैं जा सॉव कर लेता है ऑठ का फिक्टोरियल ड्रीवाड़िड वैं चार का एंसर आया 840 जो है Mississippi में मिसिसीपी में वावल्स टुगेदर रहेंगी हमारे पास ठीक हो गया तो यह मैं पास था जिसमें हमारे पास वावल्स टुगेदर है अच्छी हम आपस अब लास्ट रह गया अच्छा लास्ट बहुत असान है लास्ट वहरी इसी है वावल्स नेवर तुगधर तो वावल्स नेवर तुगधर के लिए में इनको मैंने खुद जान बूज रहें निकिया deliberately क्योंकि मुझे इनहीं के आंसर से आपको समझा देना है वावल्स नेवर टुगेदर तो वावल्स नेवर टुगेदर में हम क्या करेंगे आप रिपीट रेटर का फिक्टोरियल हाँ बस ठीक हाँ कि यहां से शुरू करूंगा ठीक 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 है तो यह स्कूल का अंशर याद रख लें स्कूल का अंशर वावल्स टुगेदर का 120 से लैपटप का भी 120 से दोनों को अंशर याद रुखलें ठीक है क्योंकि मुझे स्पेस चाहिए तो मैं यहां से स्पेस लेता हम आप दो अच्छा अब हमारे पास लास्ट केसे वावल्स नेवर टुगैजर फूर्थ केसे के एंड लास्ट केस वावल्स नیवर टुगैजर वू कह रहा है कि अब जो वावल सा सा जो आ रहे थे आपकी वावर वह सा सा त्मा है तो इसकंगि बाड़ा सा फॉर्मूला इसके लिए फॉर्मूला लिखेंगे वावल नयवर टुकैजर में के हावल्स करदूंगा vowels together को vowels together को मैनेस कर दूंगा तो vowels never together आजेगा यानि कि never together का फार्मुला हुआ total number of ways minus vowels together यह फार्मुला होगे ठीक हो गया यह जो total number of ways होता है यह total letter ह curriculum होत Tampa जो total number of ways है यह मैं बस total letter का फिक्टोरियल ही होता है और repeated letter का फिक्टोरियल है अब देखें word school है examiner ने कहा कि word school है बताओ इसमें से vowel एक साथ नहीं आना चाहिए यह जो O और O साथ आ रहा है इसको नहीं आना चाहिए तो मैं क्या करूँगा जितने मेरे total letters होंगे उसमें से अग रखेगा vowels never together directly solve कर सकती है यह बड़ा मुश्किल हो जाता है इसलिए आपको indirect way से जाना बढ़ेगा total number of ways में से vowels together को minus करूँगा तो answer आजएगा vowels never together ठीक है जैसे कि अगर हम assume करें हमने 60% number लिए है total 100% है तो its mean अगर हमने 60% number लिए है तो remaining number कितने है हम 100 में से 60 number minus करें तो remaining 40% ठीक है तो बिल्कुल इसी तरह हमाँ पास vowels never together को find करने है total number of ways में से अगर vowels together को minus कर दूँ तो वावल never together ठीक हो के तो total number of ways कितने है तो यहां पर लिखतूँगा स्कूल के लिए total vowels never together total number of ways minus vowels together what is total number of ways 20160 तो यहां पर आठेगा 20160 स्कूल के वावल together कितना था यह देखा स्कूल के वावल together 120 था तो 120 को माइनस कर दूँगा यहां पर हमारा आंसर आठेगा आंसर क्या था इसका 20160 माइनस 120 आंसर आ गया वावल never together का 20040 यहां इस तरह लैप्टॉप लैप्टॉप में total number of ways कितने थे लैप्टॉप में 360 तो लैप्टॉप में 360 total number of ways थे थे ठीक है तो अब लैप्टॉप में इसने का कि वावल never together है हमने का वावल never together is equal to total number of ways माइनस वावल स्वेदर वाट इस टोटल नंबर आफ इस लैप्टॉप के 360 तो 360 तो आ गया इस तरह हमारे पास word है aptitude यह वर्ड आप्टॉट आ गया और यह वर्ड आप्टॉट का वावल्स together तो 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 वर्ड आप्टॉट है मारे पास थे तो वर्ड वर्ड अप्टॉट में वोल्स नेवर टोगेथर इस उकवल टू अर तो टोटल नंबर आफ वेज माइनस वावल्स टुगेश्ट सटुगेथर बाट इसे तोटाल नंबर आफ टटोost कितना है हमारे पास ओ सोरी का टोटल नमबर है वेट थीन सो साथ है तो 360-130 मारे त्री शिच्टी मानीस थे मारे टूफोर्टी सो रिये तो अपटेट्टिट गता तो तो टोटन नमबर वेस कितने है तो जीरोवन सिक्षी जीरो तो टोटल नमब अब्स वेज्ट आ गया तू जीरो फोर जीरो तो वावल स्थोकेदर कितने आगे मैंनस कर दें 2 0 1 6 0-1 4 0-4 0-1 720-1 720 यह आंसर इस ताम में वर्ड मीसी सीपी है वर्ड मीसी सीपी में हमने देखना है vowels never together तो formula vowels never together का total number of ways minus vowels together what is the total number of ways in Mississippi the answer is 3 4 6 5 0 3 4 6 5 0 3 4 6 5 0 3 4 6 5 0 vowels together कितने 840 यह 840 पहले find की हुए तो answer क्या आ गया 3 4 6 5 0 minus 840 अंसर आ गया double 3 8 1 0 तो यह हमारे पास सारा answer आ गया तो जब भी vowels never together आ गया तो vowels never together के लिए आप लोगों को total number of ways भी find करने पड़ेंगे और vowels together भी find करना पड़ेंगे क्योंकि vowels never together के लिए पहले total number of ways आएंगे फिर vowels together आएंगे उन दोनों को minus करने के बाद vowels never together आगे तो यह हमारे पर सारी सारी permutation थी words की तो आज के लिए हमने काफी है आज हमने क्या सीखा permutation ने कुछ numbers के question किये और permutation हाव words हमने completely सीख ली कालके लेक्शर में इंशाला हम combination का जिकर करेंगे combination क्या है तब तक के लिए अला आफिज